Everyone, welcome back to another video. I hope all you guys are doing fine. देखिए यहाँ पे Patna university ने पीजी का जो है वो आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट निकाल दिया है, जिसमें कहा गया कि आप जो है वो 19 से लेकर 21 के बीच जाकर जो है वो अपना Admission कंप्लीट करवा सकते हैं। उस वीडियो में मैंने कहा था कि Documents वगैरह के बारे में बा, बारे में जो है हम बात करेंगे, और वहाँ पे ऐसा कुछ वेबसाइट पे नहीं दिया था, लेकिन आप जब अपना लॉगिन वगैरह किए होंगे तो आपको जो है अपना अलॉटमेंट लेटर और ये जो लिस्ट आपको देखने को मिली होगी जिसमें बताया गया होगा कौन कौन से जो है Documents लगेंगे। तो सोचा, जैसे कि मैंने उस वीडियो में कहा था कि Documents के बारे में पता चलेगा तो मैं आपको वीडियो बना के अपडेट दे दूंगा। तो यहाँ पे Documents के बारे में बात करेंगे और कौन कौन सी जो बातें हैं आपको ध्यान में रखनी है अपने Admission के टाइम पे, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो भी स्टूडेंट्स जाने वाले हैं वो यहाँ पे ध्यान से इस वीडियो को देखेंगे, ठीक है। जो तो यहाँ पे सबसे पहले जो है वो आपको काउंसलिंग फीस जो है वो जमा कर देनी है, जिसमें कि counselling fees to be paid in R S something एक सौ सत्तर के करीब जो है वो कहा गया है। और इसमें जो है वो देखिए यहाँ पे क्लियर नहीं है कि आपको जो है आपका जो फीस होगा, जो आपका Admission का फीस होगा, आपको जो है वो कैसे क्या चीज़ें हैं वो देखने को मिलेगी। क्योंकि कई बार क्या होता है कि आपका जब Admission कंप्लीट हो जाएगा, जब अपना वेरिफिकेशन वगैरह करवा लीजिएगा, जब आपका Documents वेरिफिकेशन हो जाएगा, काउंसलिंग कंप्लीट हो जाएगी, आपका Admission हो जाएगा, तो कहते हैं कि आपका जो है वो ईमेल या फ़ोन नंबर पे आपको जो है वो लिंक जाएगा, जहां से आप पेमेंट जो है वो कंप्लीट कर सकते हैं। और उसके बाद जो है वो पेमेंट कंप्लीट करने के बाद जो है रिसिप्ट आकर नेक्स्ट डे जो है वो जहाँ पे आपका काउंसलिंग हुआ वहाँ पे जमा कर दीजिए। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा क्लियर आउट नहीं है, लेकिन आप जो है वो अपना काउंसलिंग फीस जो है वो जमा कर दीजिएगा, उसका रिसिप्ट वगैरह जो है वो बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे हैं कि डाउनलोड नहीं हो रहा, तो स्क्रीनशॉट रख सकते हैं, ठीक है। तो और वहाँ पे जाके जाने के बाद जो है वो आपको और भी जो बातें हैं वहाँ पे आपको क्लियर आउट हो जाएगी कि कैसे क्या चीज़ें जो है वो फीस आपको Admission जो कोर्स का फीस है वो कैसे क्या चीज़ें देखने को मिलेगी। हालांकि यही प्रोसेस जो है वो कभी कुछ प्रोसेस होता है, कभी कुछ प्रोसेस होता है, तो अभी थोड़ा सा क्लियर आउट नहीं है, लेकिन ऐसी जो चीज़ें हैं वो आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये हुई एक बात की फ़ीस के बारे में। फिर उसके बाद जो है मैंडेटरी कहा गया है कि आपका जो अलॉटमेंट लेटर है आपके काउंसलिंग के टाइम पे होना चाहिए, तो अलॉटमेंट लेटर मिला होगा उसमें जो है वो आपको लेकर जाना है। उसके बाद टाइमिंग वगैरह जो है वो इस तरीके के आपका जो भी डिपार्टमेंट अलॉट हुआ है उसमें चाहिए आपका 19 से 21, तो साढ़े दस से साढ़े चार के बीच। तो मैं यही कहूँगा कि आप जितनी जल्दी जा सकते हैं, अगर पटना में ही है तो आप 19 तारीख को ही चले जाइए। उसके बाद जो है वो आपको वहाँ पे अपना जो भी प्रक्रिया है वगैरह कंप्लीट कर सकते हैं। Documents कौन कौन से ले जाने हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे ध्यान से दीजिए, देखिएगा। यहाँ पे एक तो application form, application form download, application for कि आपने जो है वो अप्लाई किया है पीजी के लिए, इस सब्जेक्ट के लिए अप्लाई किया होगा, ऐसे एक एप्लीकेशन फॉर्म जब आपने फॉर्म भरा होगा उस समय का। फिर अलॉटमेंट लेटर जैसे कि मैंने बात किया, पेमेंट रिसिप्ट, जो पेमेंट वगैरह कीजिएगा उसका रिसिप्ट जो है वो आपको ले जाना है, और वो भी पेमेंट रिसिप्ट अपना जो है वो ले जा सकते हैं जब आपने Admission फॉर्म भरा होगा कि हाँ मैं जो है वो पीजी के इस सब्जेक्ट के भर रहा हूँ या भर रही हूँ, तो उसका एक पेमेंट होगा कि हाँ आपने इतना जो है वो पेमेंट किया है, तो वो भी मैं कहूँगा कि वो भी रख लीजिएगा। तो यहाँ पे टेंथ का मांगा जा रहा है, टेंथ का मार्कशीट है, उसके बाद देखिए जितने भी Documents होंगे उसका जो है वो आपको एक कॉपी रख लेना है और एक ओरिजिनल रख लेना है। यहाँ पे भी कहा गया है कि one set of copy photo copy of above certificates, ठीक है। तो जितने भी Documents हैं, देखिए टेंथ का तो ओरिजिनल जो है वो कहा गया कि लेकर आना है। ओरिजिनल जमा नहीं होता, मतलब जमा नहीं होता, वो बस देखते हैं और फिर उसके बाद जो है उसका फोटो कॉपी जो है वो आपको सेल्फ अटेस्ट करने के लिए कहा जाएगा, वो आप कर दीजिएगा, ठीक है। बस वो देखते हैं कि हाँ जो नाम जो है वो सब कुछ आपका सेम डेट ऑफ बर्थ वगैरह सब कुछ चेक करते हैं काउंसलिंग के समय। फिर ट्वेल्थ का मांगा जा रहा है, ट्वेल्थ का फिर अंडर ग्रेजुएट जो ग्रेजुएशन करके आ रहे हैं उसका रिजल्ट, उसका जो है मार्कशीट। फिर उसके बाद जो है वो माइग्रेशन का सर्टिफिकेट, आपका ओरिजिनल माइग्रेशन का जो सर्टिफिकेट, मान लीजिए कि अदर यूनिवर्सिटी से आ रहे हैं तो आपका एक माइग्रेशन सर्टिफिकेट लगता है, तो वो जो है वो आप दे सकते हैं। अगर नहीं है तो आप वहाँ पे रिक्वेस्ट कर लीजिए कि मेरे पास नहीं है वो भी जो है वो मैं बाद में जमा करूँगा करूँगी, तो वो जो है वो आपको बताएंगे कि कैसे आगे करना है, ठीक है। फिर जो भी रिजर्व कैटेगरी में है, जो भी स्टूडेंट्स रिजर्व कैटेगरी में आ रहे हैं तो उनको जो है वो एक का, कास्ट सर्टिफिकेट होता है, तो वो जो है वो आपको जमा करनी होगी। मैं कहूँगा कि ओरिजिनल जो है वो ले जा सकते हैं। देखिए certificate related to reserve category claimed, अगर आपने रिजर्व कैटेगरी रिजर्व कैटेगरी में है तो आपने अप्लाई भी किया हुआ कि हाँ रिजर्व कैटेगरी से हूँ, तो वो जो है वो आपको कास्ट सर्टिफिकेट एक लगता है, तो वो आप आपको वहाँ पे जमा करना होगा। मैं कहूँगा कि ओरिजिनल ही ले जाइएगा, ठीक है। कभी कभी होता है कि ओरिजिनल मांगते हैं, ओरिजिनल भी जमा हो जाता है, लेकिन जमा तो नहीं होता लेकिन उसका ओरिजिनल वो तो वो लोग देखते हैं, ठीक है, तो वो ले जाइएगा। ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट भी मांगा जा रहा है, इफ अप्लीकेबल आप ई डब्ल्यू एस हैं तो उसका जो है वो एक सर्टिफिकेट होगा, तो वो भी आपसे मांगा जाएगा, तो वो आप वहाँ पे ले जाकर जमा कर दीजिएगा। तो इस तरह का जो है वो, और one one set of photo copy, जितने भी Documents वगैरह मैंने बताए हैं वहाँ पे आपको एक फोटो कॉपी साथ में रख लेना है। फिर पेमेंट वगैरह के बारे में वो लोग खुद बताएंगे कैसे क्या चीज़ें हैं उसको पे, पेमेंट करना है। जैसे कि मैंने प्रक्रिया बताया कि Admission वगैरह होने के बाद लिंक आता है तो उसको ऐसे करना है, या जैसे भी होगा तो वो लोग आपको खुद बता देंगे, तो इसमें टेंशन की ज़रूरत टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और भी कुछ जानकारी वगैरह मिलता है तो मैं आपको यहाँ पे अपडेट कर दूंगा, और टेलीग्राम पे जरूर जुड़िए, AK Ranjan है, वहाँ पर कोई भी बातें होती है तो वहाँ पे मैं आपको अपडेट दे दूंगा। इंस्टाग्राम पे AKRvlogger है, वहाँ पे भी जुड़ सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही, जो भी बातें थी यहाँ पे शॉर्ट एंड सिंपल रखना था। और जो भी स्टूडेंट्स को Admission लेने जा रहे हैं All The Best. और जो भी स्टूडेंट्स का नाम नहीं है उनको टेंशन नहीं लेना, आपका इक्कीस या मतलब बाईस, इक्कीस के बाद नहीं, मतलब बाईस तेईस के आसपास ही जो है वो आपका सेकंड मेरिट लिस्ट आ जाएगा, उसमें आपको टेंशन नहीं लेना है। और भी मेरिट लिस्ट, बहुत सारे मेरिट लिस्ट आएंगे, ठीक है ना। तो इसी के साथ इस वीडियो को बस इतना ही रखते हैं। यहाँ तक देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye bye, in the next one.